आज हम बनाएंगे aam panna। aam panna बहुत ही टेस्टी ड्रिंक है और गर्मियों में ये पीने से शरीर को ठंडक मिलती है, बहुत राहत मिलती है, बहुत रिफ्रेशिंग ड्रिंक है और बनाना बहुत इजी है। चलिए बनाना स्टार्ट करें। इसके लिए मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ का ये कच्चे आम, और ये आम आजकल मार्केट में बहुत ही मिलता है और हम इसको कुकर में उबाल लेंगे, बॉईल कर लेंगे। तो कुकर में आप बॉईल कर सकते हो या ऐसे ही पैन में भी बॉईल कर सकते हो, इसको काट के भी बॉईल कर सकते हो। हम थोड़ा पानी डाल देंगे और इसको ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, इसको थोड़ा सा जस्ट ये डूब जाए। आम हमने बॉईल कर लिया है और बॉईल करके इसको बिल्कुल ठंडा कर लिया है और अभी हम इसको पील कर लेंगे। ये छिलका इसका उतार लेंगे। उतारने के बाद इसमें जो पल्प है वो हम काट के निकाल लेंगे। आप इसको आ, बहुत ज़्यादा बॉईल करेंगे तो ये पल्प आसानी से निकल जाएगा। मैंने सिर्फ एक सीटी लगाया था और ये अच्छे से गला नहीं है, फिर भी मैं इसको इस तरह से काट के निकाल लूँगी। ये देखिए, ये मैंने काट के निकाल लिया है। और ये मैंने लिया है दो टेबल स्पून पुदीना के पत्ते, आ, मिंट बोलते हैं जिसको, और इसको हम अभी मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे। और साथ में ये पुदीना के पत्ते, जो हमने पुदीना के पत्ते लिया है, पुदीना के पत्ते को मैंने धो के अच्छे से साफ़ करके डंठल हटा के लिया है। और इसमें ऐड कर दूंगी एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने सादा नमक डाला है, रेगुलर नमक, और हाफ टी स्पून मैंने डाला है काला नमक। ये मैंने डाला है मिश्री, मीठा के लिए आप चीनी भी डाल सकते हैं। मीठी मिश्री बहुत ही ठंडक देता है शरीर को। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये हमने ब्लेंड कर लिया है। अभी हम एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया से ये ब्लेंड हुआ है, इसका कलर कितना बढ़िया आया हुआ है। और ये हमारे को बिल्कुल इस तरह से कंसिस्टेंसी चाहिए और ये अच्छे से पीस गया है। और अभी हम क्या करेंगे, अभी हम एक स्ट्रेनर लेंगे और एक नीचे बर्तन लेंगे और इसको छान लेंगे, और ताकि इसका जो मोटा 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 रह गया है वो ये चन्नी के ऊपर ही रह जाए और प्यूरी नीचे रह जाए, नीचे गिर जाए। तो इस तरह से चम्मच की सहायता से हम इसको अच्छे से इस तरह से चला के और हम सारा पल्प निकाल लेंगे। ये शरबत हमारा बनके तैयार है। ये देखिए कितना बढ़िया बना हुआ है। ये देखिए ये जो हमने ये पल्प निकाल लिया है, ये शरबत बना लिया है, इसको हम फ्रीज़ में रख के पंद्रह से बीस दिन तक यूज़ कर सकते हैं। अभी हम सर्व करेंगे। सर्व करने से पहले ये हमने दो तीन टेबल स्पून ले लिया है और इस पे हम डाल देंगे ठंडा पानी और हम दो गिलास बना रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बार चेक भी कर लेंगे, टेस्ट कर लेंगे कि इसके इसके यहाँ मीठा और नमक सही है कि नहीं है। और इस तरह से ग्लास में आइस क्यूब डाल देंगे और जैसे आपको ठंडा पसंद है इस तरह से आप आइस क्यूब डालें और इस तरह से हम ये शरबत डाल देंगे और ये शरबत बन के रेडी है पीने के लिए। ये बहुत ही टेस्टी शरबत है और बहुत ही ठंडक मिलता है, बहुत ही अच्छी है। हमारी आम पन्ना बनके रेडी है। आप इसको बनाइए और इस गर्मियों में आप पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।